देखो क्वेश्चन क्या है ये मैं आपको समझाता हूँ। देखो क्वेश्चन में ये है, मान लीजिए एक स्टेशन है J1, जंक्शन है J1 और J2 दूसरा जंक्शन है। एक ट्रेन चलती है J1 से चल करके J2 तक जाती है और बीच में S1, S2 से लेकर Sn, ये N अलग-अलग स्टेशंस पड़ते हैं जहां पर ट्रेन रुकती है, है ना। एक ट्रेन है वो J1 जंक्शन से लेकर के J2 जंक्शन तक जाती है और बीच में N अलग-अलग स्टेशंस पड़ते हैं, S1, S2 से लेकर के Sn, ये N डिफरेंट स्टेशंस पड़ते हैं जहां पर ट्रेन को रुकना है। ध्यान दो, अब कह रहे हैं M persons enter the train during journey, मतलब M आदमी इस यात्रा के दौरान ट्रेन में एंट्री करते हैं। जब ट्रेन J1 से J2 तक जाती है और बीच में N जगहों पर रुकती है तो M आदमी इस यात्रा के दौरान ट्रेन में चढ़ते हैं, है ना, और M की वैल्यू N से कम है, है ना। With M different tickets, M different tickets मतलब जो M आदमी चढ़ते हैं उन सभी के पास M अलग-अलग टिकट्स भी हैं। तो how many different tickets they have, उनके पास कितने तरीकों से वो M टिकट ले सकते हैं। मतलब M आदमी यात्रा के दौरान चढ़ते हैं तो वो M ही डिफरेंट डिफरेंट टिकट लेते हैं, तो कितने तरीकों से वो लोग टिकट ले सकते हैं। तो हमें M टिकट चाहिए, हमें M टिकट चाहिए। तो अब हमें M टिकट चाहिए, पहले हम ये देखें आखिर टोटल टिकट्स हैं कितने। देखो जैसे मान लो अब हम कैलकुलेशन करना चाहते हैं total number of different tickets, है ना, हम देखना चाहते हैं आखिर टोटल टिकट्स हैं कितने। देखो क्या होगा, अगर आप J1 से ट्रेन चल रही है तो एक टिकट J1 से S1 तक होगा, एक S2 तक होगा। देखो एक टिकट जो है वो J1 से S1 तक होगा, एक टिकट J1 से S2 तक होगा और एक टिकट J1 से Sn तक होगा और एक टिकट J1 से J2 तक होगा। तो कुल कितने टिकट्स हुए? कुल टिकट्स देखो ये हो गए n प्लस वन, क्योंकि J1 पे चढ़ने वाला आदमी S1, S2, Sn और J2 तक कहीं भी जा सकता है। तो J1 से कुल n प्लस वन टिकट्स बनेंगे। अच्छा, इसी प्रकार S1 से एक टिकट S2 तक होगा, एक टिकट होगा S3 तक और एक टिकट होगा Sn तक और एक टिकट होगा J2 तक। तो देखो ये हो गए हमारे n टिकट्स। इसी प्रकार आगे बढ़ेंगे तो number of tickets n minus one होंगे और आगे बढ़ेंगे तो लास्ट में जब हम Sn पर आ जाएंगे तो Sn से एक ही टिकट होगा, क्या बोलो, J2, तो ये अकेला टिकट। तो टोटल टिकट्स देखो कितने हो गए, n plus one plus n plus n minus one से लेकर के वन तक। तो हमें इस सीरीज का समेशन करना है।
क्या होगा बोलो इसका समेशन? इसका समेशन होगा एन प्लस वन और इंटू एन प्लस टू, है ना, अपॉन टू, ये इसका टोटल समेशन होगा, है ना। वन से लेकर के एन प्लस वन, तो n plus one n plus two upon two, ठीक है। ये हमको मालूम है ना, ऐसा फार्मूला मालूम है। वन टू थ्री से लेकर एन तक क्या होता है, n into n plus one by two. तो यहाँ पर ये सीरीज कहाँ तक जा रही है, एन प्लस वन तक, तो एन प्लस वन और उसमें एक ऐड करो n plus two upon two. तो ये टोटल नंबर ऑफ टिकट्स हो गए, इनको मैंने के मान लिया, के, है ना। तो इतने टोटल टिकट्स ट्रेन में अवेलेबल हैं। अब ट्रेन में चढ़ते हैं एम लोग, तो वो जो एम लोग टिकट लेंगे वो इन्हीं में से लेंगे। तो अब हमें क्या करना है, देखो इस के में से एम चीजों का सिलेक्शन करना है। तो क्या हो जाएगा बोलो, के सी एम, ये हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो जाएगा। ये टोटल के टिकट्स हैं, इनके टिकट्स में से हमें एम टिकट्स का सिलेक्शन करना है। तो के में से एम का सिलेक्शन क्या हो जाएगा, के सी एम, और के की वैल्यू देखो ये है, के में से एम चीजों का सिलेक्शन। तो यही हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो गया के सी एम, है ना। के की वैल्यू ये है, के में से हमें एम चीजों का सिलेक्शन करना है, ये हमारे क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो गया, है ना। थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, लैंग्वेज की प्रॉब्लम थोड़ी रहती है इन क्वेश्चंस में, इसलिए मैं आपको varieties of different different question करा रहा हूँ, है ना। ये सब क्वेश्चन आपको दोबारा दोबारा से बिना देखे हुए करने हैं, ठीक है। लिखो बच्चों ध्यान से।